हलो अबरिबन वेल्कम बेक टु मैं चैनल तो आज का जो डीडिवाइ वह हम बनाएंगे कोकॉनट छेल से जो कोकॉनट छेल का यूज करके हम एक नई दो नई तीन तीन डीयाइवाइघ को सब करेंगे । इसी के साथ आज की वीडियो थे तरफ चलते हैं तो ये जो coconut shell है तो coconut का हम daily basis पर use करते हैं तो इसी से मैंने इन सब को collect किया है अच्छा जो coconut का shells होता है उसके बाहर जो इसका surface रहता है वो थोड़ा rough रहता है तो इसे मैंने sending paper से अच्छे से smooth बना लिया है बात में जो भी हम color और कुछ भी design करें वो इसके उपर आसाने से लग जाएं इसके बाद में याँ clay का use कर रही हूं तो मैंने यह पर दो shells लिया है इन दोनों को opposite direction में मैंने इसको चिपका लिया है तो चिपकाने के लिए clay का use किया है तो इसके उपर फिर मैंने clay का use करके इन दोनों को fix कर लिया है और white color का एक base coat दिया है तो यहाँ पे मैं एक planter बना रही हूँ जिस पे मैंने face का structure बनाया है तो इसी तरह से जो भी color और लेने हैं use में मैंने इन सब का use करके और यहाँ पे एक pattern draw किया है तो कुछ इस तरह से हमारा आज का ये first DIY ready है तो किस तरह से हमने एक coconut shell का use करके और एक acute सा face planter बनाया है color का काम होने के बाद इसके उपर आप एक furnish का coat जरूर अपलाए करिए ताकि आपका planter हमेशा ऐसा ही बना रहेगा तो चलिए second DIY भी बना लेते हैं तो इसके लिए भी मैंने आज यहाँ पर एक coconut shell का use किया है तो मैं यहाँ पर एक tortoise का shape बना रही हूँ तो इसके लिए मैंने यहाँ खले का use किया है तो खले के कुछ पार्ट को इस तरह स्टिक करके और tortoise के जो भी हाथ पैर का structure होता है वो बना लिया है और इसके बाद मैं यहाँ पर थोड़े सी clay की retaining end कर रही हूँ इसके बाद मैंने यहाँ पर जो जितना भी clay stick किया था उन सब एक talcum powder एपलाई किया था ताकि इससे हमारा clay कोई भी surface पे stick पक नहीं जाए तो देखे तेलकम powder लगाने से जैसा structure हमने बनाया था वैसा गवैसा dry होने के बाद निकला है तो फैला coat हमने white कलर का दिया है उसके बाद मैंने यहाँ red कलर का use किया है थोड़े सी इस पर design बनाने के लिए 3D outliner का use किया है और इसके थोड़े सी clay की जो boundary है उस highlight करने के लिए silver कलर का यहाँ पर use किया है और फिर थोड़ा end में मैंने इस पर mirror लगा के इसे कुछ इस तरह से ready किया है तो वैसे भी लोग कच्छवे को बाहर से खरीद के लेके आते हैं क्योंकि यह घर के लिए गुट्चाम में माने जाते हैं और लोग इने घर में रखना पसंद करते हैं तो आप भी ऐसा खुछ DIY बना के अपने घर में अपने हाथों से लगाईए तो इसी के साथ थर्ड DIY बनाने का मेरा कोई भी इरादा नहीं था पर एक शेल बज गया था तो फिर मैंने इसका use करकी और इसकी बाहर और color करकी side में golden color करकी मैंने यहाँ पर यह अपने dressing table के लिए wash, ring और earrings रखने के लिए एक bowl ready किया है तो अगर आप भी कभी बाहर से जल्दी जल्दी में आते हैं और समान को इदर उदर रख देते हैं तो इससी अच्छा कि आप इस तरह का एक DIY बना के और इसमें अपने समान को अच्छे से रख सकते हैं So that's it for today ओपसू आज का ये DIY आपको अच्छा लगा होगा तो आपको पता है आपको क्या करना है आपको इस वीडियो को लाइक करना है और ज्यादा से ज्यादा अपने relative और friends के साथ share करना है और मेरी चैनल को subscribe करना है